अस्स-सलाम वाले कुम फ्रेंड्स चले आज बनाते हैं घो बी के पराते यह खाने में जितने डिएस्ट है यह बनाने में बह। बहुत ही चटपट बन जाते हैं इसे बनना बहुत ही आसान है चले इसे शुरू करते हैं मैंने यहां पर एक गोबी का फूल ले लिया है यह अराउंड आदा किलो है तो मैं इसे यहां पर इसके सारी दंडियों के इस तरह से कट कर लोगी और इसे छोटे चोटे पीसस में हम इसे निकाल लेंगे सारे, फिर हम इसको अच्छे से ग्रेट कर लेंगे, इस तरह से, आप इसको इसके दंडी के साथ भी से ग्रेट कर सकते हो, या फिर आप इस तरह से सिर्फ उसका उपर का हिस्सा इस तरह से ग्रेट कर लें, मैं तो यहाँ पर कम्प्लीट इसका सारा गोब इसे टेडि भुए बहुत ही शचटपट रहट ही ऐसान टाइम भी बच जाता है तो देखो मैं किस तरह से इसे बारिक कर ली हूँ इस तरह से बारिक बारिक इसको अच्छे से चॉप कर ले और इसे एक प्लेट में डाल ले उसी ग्रेटर में या फिर उसी चॉपर में आप उसे एक आउनियन बड़ा साइस कर ले ले और उसे इसी में इस तरह से आड़ कर ले वैसे तो प्यास में बहुत ज़्यदा मॉइस्टर होता है तो इसलिए आप थोड़ा सा प्यास आखरी में डाले तो ठीक होगा वरना आपके पराटे भट जाएंगे और नमक भी आप आखरी में ही डालेगा क्योंकि जैसे ही आप इसमें ओनियन डालेंगे तो जैसा ही प्यास का पानी छूटता है वो सारा उसमें मॉइस्टर आ जाएगा तो इसे आप लास में डाल सकते हैं मैं इमीडियेट बना रही हूँ इसलिए मैं यहाँ पर ओनियन डाल रही हूँ फिर मैंने यहाँ पर एक कटी हुई ग्रीन चिली को आट किया फिर हाफ टी स्पून रेचिली हाफ टी स्पून कोरियंडर पाऌडर नहीं पाउडर जीरा पाउडर और थोड़ा सदहनीए और थोड़ी συνव्या घींग और थोड़ी सि हल्दी जैसे के मैंने हल्डी by टीग और हिंग भी मैंने हम पर इसमूंकी और रिफेञ रहे हैं अभि अज्वाइन् gdy जो में आप रहे हम 50 अज्वाइन यहां अच्छा होता है इसलिए में अमक इसमें डाल रही हूँ फिर आमचुर पाउडर एट करूंगी और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे अब हम इसको इस तरह से फिलिंग बनाने के बाद एक पैन ले लेंगे जिसमें मैं यहाँ पर टू टेबल स्पून ऑईल एट करूंगी फिर सारा मिक्स्टर हम इमीडियेटली इस तरह से ऑईल में डाल कर इसे 10-15 मिनिट के लिए अच्छे से सॉफ्ट होने तक हम इसे अब हम इसे साइड में रख लेंगे और इसे पराटे बनाने की तयारी करते हैं फिलिंग को हमें अच्छे से थंडा कर लेना है अब एक बाउल में हम आट कर लेंगे दो कप गहूंका आटा इससे हमारे पराटे बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही नर्म बनेंगी इसमें मैं थोड़ा सा नमक आट करूंगी और टूटेबल स्पून ओयल डालना जरूरी है ताकि हमारे पराटे बहुत ही सॉफ्ट बने फिर इसे में थोड़ा सा पानी आट करते हुए इसे रोटी जिस तरह से हम गूनते हैं उस तरह से में इसे आटे को अच्छे से गून लोंगी और गूनना है ताकि हमारे पराटे तूटेना तो अब मैं यह पर थोड़ा स्वाइल दालूंगी और इसे 10 मिनिट की रह में से अच्छे से गून लेंगे आटे को अब यहाँ पर और हम अच्छा नर्म हो चूंग तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दस मिनेट रख दिया अब यहाँ जैसा ही गुना में इस तरहा-पर आटा 10 मिनिट के यहीं सर्फ और eles estaba यहां पर रोलर की मदद से एक इस तरह से से रोटी से दे ओँ इन अब बह आपको आपको इसमें आपर गोभी की फिलिम् आफ करना है जैसे आप अलु पराटे बनाते हैं मूली के पराटे या तरहें उसी तरह से आप इसमें फिलिन एट पर इस चीक ब्रप मंश सकता है और इसके ताट मोद्ग थोड़ है है तुछ जिए त्यश्य भीक भी अधर इसके हम आजग अधर। तो जैसा कि मैंने बताया कि आपको इमीडियेटली से बनाना है वरना इस पराटी तूट जाएंगी क्योंकि इसमें नमक होता है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा इस तरह से डस्ट कर ले फिर हम इस तरह से रोल करते हुए रख लेंगे अब हम इसे अच्छे से रोटी पका के इसला पराटो को पका ले है दोनों तरफ से आप चाहतो इसमें ऐल भी डाल सकते हो या फिर आप इसमें घी भी लागा सकते हो या फिर बटर भी तो मैं आपको दोनों तरीके से बताती हूं मैं यहां पर ऑयल डाला है तो अब इसे मैंने 5-10 मीनित के लिए अच्छे से इ इस तरह के सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी से पराटे बन जाएंगे तो ये गोबी के पराटे होप कि आपको पसंद आए होगे इंशाला तो आप इसे जरूर घर पर ट्राइ कीजेगा और मुझे कमेंट करके बताएए कि आपको ये कैसे लगे गोबी के पराटे बनकर तयार हो चुके हैं आप इसे अचार के साथ या फिर आपकी पसंद दिदा कोई भी राइते के साथ या फिर चटनी के साथ आप इसे घर पर जरूर सर्फ करें और इसे फैमिली और बच्चों के साथ एंजॉई करें और मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मत भूले मैं आपको जल्द ही नई रेसिपि के साथ मिलती रहूंगी इंशालला बस मुझे दुआओं में याद रखिया और मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेर करें और इसे सब्सक्राइब करना मत भूले आप देख सकते हैं ये पराटे कितने बढ़िया हैं और बहुत ही सब्सक्राइब कितने पीस कितने पाद़ volontики बढ़िया खुआ यदि को कित favored फेस्ट कितने रहूंगी इंशाललवा ज्या चार मत भूले रखिया बुते हैं ये पु會 प्ले दूर सरा गग दे ornoर बहूटष्